दोस्तों आपके प्रेंट चैनल देग्जाएं प्रैम से आपसे का स्वारत है दोस्तों आप लोगों के लिए बरी अपडेट यहां पर आई है यह आपका दो डिपार्टमेंट आप लोगों के लिए वेकेंसी रिलीच कर दी गई है तो दोस्तों सबसे पहले मैं यह बोलना च आपका एडा में है तो चलिए हम इसमें फठी पहला देख लेते हैं इंडियन आर्मी में क्या बोला गया है यहां पर देख सकते हैं कि यह बारतिय था सेना का है इसमें आपका जो ओफिसर इंट्रीज है इसमें क्या बोला गया है तो हम चलिए जो आप हिंदी इंग्लिस दोनों में बताए गया है तो हम इंग्लिस वाले देख लेते हैं अप्लिकेशन और इन्वाइट फोर दा फ्लोइंग कोर्स यहां पर पहला आपका सोट सर्विस कमिशन यानि कि टेक मे की इसे में इसे अगर अप्लाइ करना चाहते हैं तो इसमें अप्लाइ कर सकते हैं सेकेंड आपका बूला गया है सौट सर्विस कमिशन एंटी यानि के एन सीची सबसेंट इंट्रिय तो इसमें इस पेसल इंट्री चल रहा है स्कीम 52 सेकेंड लिज खोर मेन एन ओमेंन इंक् और इस डेट से आप फॉर्म को फिलाब कर सकते हैं तो इसमें फॉर्म कर सकते हैं आप हम सेकेंड देख लेते हैं कि वह कौन सा है और दोस्त अगर आप चैनल करना है तो अगर आपने अभी तक असे सब्सक्राइब कर लिए और विल एकन को भी ऑन कर लिगे यहां हम देख सकते हैं कि आपका एरेडा यानि की इंडियन रिन्यूवल इनर्जी एजनसी लिमिटेड यह आपका government of India enterprises है तो इसी आपको लिए बहुत बड़े पोस्ट पर हैं तो यहां पहले हम इसको देख लेता है कि इंडिया रिन्यूवल इनर्जी जब्लप्मेंट में इसका एजनसी लिमिटेड में यह वेकेंसी है जो कि लीडिंग पब्लिक फाइनेंस इंस्टिट्ट एन बीपीसी अंडर मिनिस्ट्री ऑफ न्यूवल इनर्जी के अंतरगत आता है तो आप इसमें देख सकते हैं यहां पर आपको इन्वाइट किया गया है अप्लिकेशन के लिए कौन-कौन सा पोस्ट है तो हम इसमें देख सकते हैं कि नौ पोस्ट पर यहां सब्सक्राइब हैं कि देख से सब्सक्राइब का रहने वाला है और इसमें आपका स्क्राइब मेरा रहने हालते हैं पर आताल यहूंद सस्ट रहने वाला है हुआे एक लाग से दू लाख अची हजार रहेगा इसमें आपको टूटल वेकेंसी एक है और इसमें आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन ग्रेजुएट मांगा गया है विद पोस्ट ग्रेजुएट रहना चाहिए आपका मिनमम आपका एक्सप्रेंस जो मांगा गया है मेंटिरिंग और रिकवरी ऑफिसर करहने वाला है इसका भी सेम रहेगा इसमें एक विकेंसी है आपको एक्सप्रेंस 27 एर्स मांगा गया है 26 एर्स पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सप्रेंस है और 53 एर्स रहना चाहिए इसमें लवक सेम है आप नीचे देख सकते हैं यह ची घ्रल मैनेजर कर 빠पर देखते हैं याप चीप मैनेजर इसको डिसक मेनेजमेट के लिए रहने वाला है और यह एक बेकेंसी है इसमें आपका ईएप कि एक्प्रेंस 15 सल मांगा गया है और आपका 50 साल से ज्यादा नहीं रहना चाहिए और यहां पर शिक्ष नमर्ण आपके डूफ्ट जेरल मैनेजर के लिए बैकेंसी है और चीप मैनेजर मोनेट इंडिंग रिकवरी के लिए है इसमें भी आपका एक वेकैंसी है और बाकी डि इसक्वालिफिकेशन रहना चाहिए आपको यहां प्रोटोकॉल ऑफिसर टेक्निकल एसिस्टेंट ऑफिस और स्पेशल ड्यूटी के लिए रहेगा इसमें आपका अजयर सकता हार आपका आपका कोट कोट्रेक्ट बेसिस पर जिसमें आपका जा सकता है अगर आपका प्रफिर्मेंस अच्छा रहता है या फिर वहां पर आपका रिक्वार्मेंट है उसके अधार पर आपका आगे एक्सेट किया जाएगा इसका और और अगर देखना है तो आप इसको ओफिस्यल वेफसाइट रिड़ा के फिसलवेफसाइट पर जाएं यह इसे देख सकते आपको इसे बडान कर सकते हैं यहां पर आपका online application पांच मार्च 2022 से 26 मार्च 2022 तक आप कर सकते हैं तो अगर आप interested हैं तो आज इससे फॉन फिल अप कर सकते हैं आपको लेकिन फॉन फिल अप करने से पर आपको detail advertisement को अच्छे से एडिट करना है आपके अपने qualification से match करना है अगर आप